Hello everyone, welcome to Global Online. तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आप सभी NTA UGC NET aspirants के लिए मैं कुछ ऐसे smart tricks लेकर आई हूँ जिनकी हेल्प से आप इन सिर्फ 10 दिनों में भी ugc net की बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो। जैसा कि मैं आप लोगों को हमेशा यही बोलती हूँ कि हर समय ये नहीं होता कि हमें हार्ड वर्क करना है, हम लोगों को ये समय ऐसा है कि स्मार्ट वर्क करने की ज़रूरत है। तो आप लोगों के लिए कुछ ऐसी ही smart tricks मैं लेकर आई हूँ जिसकी हेल्प से ugc net paper 1 में आप लोग बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो सिर्फ इन 10 दिनों में भी। सो ये वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है। अब कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका Paper 1 एक बार पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, अब वो लोग फाइनल रिवीजन पे फोकस कर रहे हैं। एंड दूसरे वो स्टूडेंट्स हैं हमारे पास जिन्होंने अभी तक Paper 1 को टच भी नहीं किया है, बिल्कुल पढ़ा भी नहीं है, एंड वो लोग अब परेशान हो रहे हैं कि Paper 1 में कुछ नहीं आता तो 10 दिनों में हम कैसे 10 यूनिट्स को कंप्लीट करेंगे। तो स्टूडेंट्स अच्छे से इस वीडियो को देखिएगा। आप दोनों ही तरह के स्टूडेंट्स को मैं कुछ ऐसे smart tricks बताऊंगी जो कि डेफिनेटली इन 10 दिनों में अगर आप फॉलो करते हो तो आपको काम आएंगे ही आएंगे। तो अच्छे से एंड तक इस वीडियो में आप लोग बने रहिएगा। सो, इसके साथ ही स्टूडेंट्स आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि ugc NET exam में हमारे दो पेपर होते हैं, Paper 1 and paper 2। Paper 1 के smart tricks तो मैं आपको बताऊंगी ही, उसी के साथ पेपर 2 जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें टोटल 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी कि 200 इसका वेटेज होता है। सो, अब जैसे कि मैंने बताया कि स्मार्ट वर्क करने की ज़रूरत है, तो आप सभी की हेल्प के लिए हम लेकर आए हैं NTA UGC NET paper 1 का कंप्लीट स्टडी मटेरियल। इस स्टडी मटेरियल में हम आपको देते हैं full syllabus updated notes and most expected MCQ series. ये जो स्टडी मटेरियल है स्टूडेंट्स, इसकी खासियत मैं बताती हूँ कि ये ना सिर्फ आपके ugc NET exam में बल्कि आपके इंटरव्यू प्रोसेस में भी आपकी बहुत हेल्प करेगा। एंड ये मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज को भी अगर आप लोग एग्जाम से पहले एक से दो बार पढ़ लेते हो, सिर्फ इसका ओवरव्यू भी ले लेते हो, तो भी आपको बहुत हेल्प हो जाती है। एंड यहाँ पे आपको टोटल 17 सब्जेक्ट्स की लिस्ट दिख रही होगी। सो, जो भी आप लोगों का पेपर 2 का है सब्जेक्ट, ठीक है, आप लोग उसको यहाँ पे देख करके स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हो। एंड सबसे अच्छी बात यह है क्योंकि एग्जाम नज़दीक है तो हमारा मेजर फोकस इसी पे है कि बच्चों को अच्छे से अच्छा कंटेंट मिले। तो आपकी सहूलियत के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं 30 जून तक ugc NET paper 2 के स्टडी मटेरियल में 30% डिस्काउंट। सो जनरली इसकी फ़ी है 1500 रुपीज़, लेकिन आप लोगों को 30 जून से पहले पहले अगर सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको मिलता है इस पे 30% ऑफ। तो जल्दी से जल्दी आप लोग इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए एंड इस स्टडी मटेरियल का एक्सेस ले लीजिए। इसकी वैलिडिटी लाइफ टाइम रहेगी। जैसे ही आप कांटेक्ट करते हो विद इन 15 टू 20 मिनट्स आपको कोर्स का एक्सेस मिलता है एंड आप इसको लाइफ टाइम अपने सिस्टम पे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। आते हैं अपने मेन कंटेंट पे, जिसपे कि मैं आपको बताने वाली हूँ NTA UGC NET paper 1 के important topics.
ठीक है, smart tricks बेसिकली हमारा फोकस smart tricks पे रहेगा। ठीक है, सो अब देखो बच्चों, आपको पता होगा कि सिलेबस बहुत ही ज़्यादा है, टेन यूनिट्स है। एक यूनिट को भी अगर हम लोग कवर करने जाएं तो हमें कम से कम फोर टू फाइव डेज लगते हैं, वो भी उनको जिन्होंने पहले ये पढ़ा हुआ है। ठीक है, सो कैसे इस कम समय में चीज़ों को कवर करना है, यहाँ पे टोटल टेन यूनिट्स हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी यूनिट का हायर वेटेज होता है। आपने देखा होगा Paper 1 के सिलेबस में वैसे तो लिखा होता है कि हर एक यूनिट से फाइव क्वेश्चंस आएंगे एंड टेन यूनिट्स है तो फिफ्टी क्वेश्चंस हो जाएंगे, लेकिन एनटीए काफ़ी टाइम से जो है इस पैटर्न में चेंजेस कर रहा है। कई बार होता है teaching aptitude से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आईसीटी से बिल्कुल नहीं पूछे जाते, एक या दो पूछे जाते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, आपको इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है एंड इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को पढ़ना है। ठीक है, सो ये ट्रिक्स हैं जो आप लोग फॉलो कर सकते हो। पहला है read and understand about the exam. ये चीज़ें जो हैं एक्सप्लोर द सिलेबस। ठीक है, ये चीज़ें जैसे सिलेबस पे आप लोग एक बार ओवरव्यू ले लीजिए पढ़ाई करने से पहले। ठीक है, आप लोगों का एरिया किस इंटरेस्ट किस एरिया में है, यानी कि कई बच्चे होते हैं जिनको teaching aptitude पसंद आता है, कईयों को रिसर्च पसंद आता है, कईयों को मैथ वाला सेक्शन अच्छा लगता है। तो जो भी सेक्शन आपको पसंद है, आपको लगता है कि आप कॉन्फिडेंट हो, उस चीज़ से आप शुरू करो, उस यूनिट से आप शुरू करो, एक टाइम टेबल प्लान करो। ठीक है, नोट्स बनाने का अभी क्योंकि समय नहीं है, सिर्फ दस दिन बाकी है हमारे पास, जितने ज़्यादा हो सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो। ठीक है, ठीक है, शॉर्ट नोट्स बनाओ, ये डेफिनेटली आपकी हेल्प करते हैं। मॉक टेस्ट दो, जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट आप लोग इस समय पे देते हो स्टूडेंट्स, उतना ज़्यादा आप लोगों को हेल्प होती है फाइनल एग्जाम में। ठीक है, आपकी स्पीड भी बढ़ती है एंड आपको पता भी चल जाता है कि किस तरह से हमें ट्रिक्स यूज़ करनी है एंड अपने आप को मोटिवेटेड रखना बहुत ज़रूरी है। अब बात आती है यहाँ पे दूसरे स्टूडेंट्स की जिनकी बिल्कुल भी तैयारी नहीं है, जिन्होंने अभी तक Paper 1 को टच भी नहीं किया। तो स्टूडेंट्स आप लोगों को मैं बता दूं कि आप सभी की हेल्प के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं NTA UGC NET 2022 exam, ताकि आप लोग क्वालिफाई कर सको। इसके लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं two thousand plus MCQ series. ठीक है, सो ugc net paper 1 का कंप्लीट सिलेबस इसमें कवर कर किया जाएगा, इंक्लूडिंग करंट अफेयर्स। तो आप लोग इसको फिर से नोट कर लीजिए कि ugc net paper 1 में हम आपको देते हैं स्टडी मटेरियल जिसमें कि 2000 प्लस एमसीक्यूज हैं जो कि गारंटीड क्वेश्चंस हैं। इसमें 10 के 10 यूनिट्स कवर की गई हैं जिसमें कि करंट अफेयर्स को भी हमने इंक्लूड किया है। ठीक है, इसी के साथ अगर आप लोग सेपरेटली करंट अफेयर्स भी पढ़ना चाहते हो तो डेली हमारे यूट्यूब चैनल पर बिल्कुल फ्री करंट अफेयर की क्लासेस होती हैं शाम को छः बजे। ठीक है, तो आप लोग इसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। इसी के साथ अब यहाँ पे देखते हैं जैसे कि teaching aptitude में मैं आपको बताऊं कि कौन-कौन सी यूनिट्स इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन से सॉरी टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। लेवल्स ऑफ टीचिंग है, की behaviour of teaching, formative evaluation, teaching skills. तो यहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो आप लोग इन टॉपिक्स को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। ठीक है, इसी के साथ जो टीचिंग की डेफिनेशंस होती है ना, बड़े बड़े रिसर्चर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, जो भी हैं, उन्होंने टीचिंग से रिलेटेड जितनी भी डेफिनेशंस दी हैं वो भी आप लोग पढ़ के जाइएगा। एक क्वेश्चन किसी ना किसी सीरीज में उससे ज़रूर पूछा जाता है। रिसर्च एप्टीट्यूड में एथिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत ईजी टॉपिक्स हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को कुछ वीडियोस के एंड कुछ प्लेलिस्ट के लिंक मिल जाएंगे। आप लोग उन लिंक्स को ज़रूर देखिएगा, वहाँ पे आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक्स के साथ ये चीज़ें अवेलेबल हैं, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव रिसर्च, यहाँ से ज़रूर क्वेश्चन आते हैं। मेथड्स ऑफ टीचिंग, सॉरी यहाँ पे मेथड्स ऑफ रिसर्च होंगे, ठीक है। रिसर्च के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। एंड रिसर्च एप्टीट्यूड में क्या होता है, एक रियल लाइफ एग्जांपल दिया जाता है कि मान लीजिए कि आप कोई पॉपुलेशन सर्वे कर रहे हैं, ठीक है, सो इस टाइप का सर्वे अगर होता है तो आप कौन से रिसर्च यूज़ करेंगे, तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हायर वेटेज आप देखोगे तो इन यूनिट्स को दिया जाता है, ठीक है। हर बार ये नहीं होता, एनटीए का जैसे आप सभी को पता ही होगा कि ये पैटर्न में बहुत से चेंजेस करते रहते हैं, ठीक है। रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन, इसकी ट्रिक्स के लिए मैंने स्टूडेंट्स एक सेपरेट वीडियो बनाई है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, आप उसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। बहुत अच्छी वीडियो है, फोर टू फाइव मिनट्स में जो ट्रिक्स मैं बताऊंगी उनको आप कीजिए, एक दिन में आपके दस मार्क्स बिल्कुल पक्के हैं। कम्युनिकेशन में barriers of communication most important topic, classroom communication और लेवल्स ऑफ कम्युनिकेशन जैसे हॉरिजॉन्टल होता है, वर्टिकल होता है, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। मैथ्स में आप ratio, percentage, average, profit and loss पढ़ लीजिए। इस यूनिट का ये बेनिफिट है कि इसके साथ साथ आप लोग जो यूनिट है डेटा इंटरप्रिटेशन वो भी आपकी इजीली कवर हो जाती है, ठीक है, क्योंकि इसमें भी इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप लोग अगर मैथमेटिक्स वाली यूनिट को कंप्लीट करते हो तो आपका डीआई ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाता है, ठीक है। सो इसकी इन दोनों यूनिट्स की ट्रिक्स भी मैंने कुछ बनाई हैं, लिंक आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है logical reasoning. So logical reasoning बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें जैसे इंडियन लॉजिक से क्वेश्चंस आते हैं वो ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। स्टेटमेंट, असर्शन, रीजन से क्वेश्चन आते हैं, लेटर कोडिंग, ये हेतु, हेताभ्यास, ये अनुमाना, ठीक है, जितने भी है आपको दिखेगा लॉजिकल रीजनिंग में ना एक सेक्शन है इंडियन लॉजिक, ठीक है। सिर्फ आपने क्या करना है, सिलेबस को अच्छे से देखना है। इंडियन लॉजिक में कुछ नाम लिखा है, जैसे अनुमाना लिखा होगा, आगे लिखा होगा गेस करना या कुछ भी, तो इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि अनुमान यानी कि गेस करना, तो इसकी क्या डेफिनेशन हो सकती है। तो आप लोग एक बार लॉजिकल रीजनिंग का सिलेबस भी अच्छे से देख लीजिएगा। इस यूनिट को भी हायर प्रायोरिटी दी जाती है एनटीए की तरफ से, ठीक है।
आईसीटी यूनिट जो है इसमें आप लोगों को करनी है जैसे कि फुल फॉर्म्स होती हैं, जनरल एब्रीविएशंस होते हैं, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के नाम, जैसे कि मॉनिटर क्या है, इनपुट आउटपुट में से क्या है, कीबोर्ड क्या होता है, इनपुट या आउटपुट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है ईमेल। ईमेल पे एक सेपरेट वीडियो है, उसको ज़रूर देखिएगा। People development and environment and students, इसके साथ मैं आपको बता दूं कि ये जो तीन यूनिट्स हैं ये तीनों से आपसे करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो हमारी डेली, जैसे कि मैंने बताया, शाम को छः बजे करंट अफेयर्स की क्लासेस होती हैं। आप लोग अगर सिर्फ और सिर्फ उनको भी अच्छे से फॉलो करते हो तो भी आप लोग अच्छा स्कोर कर सकते हो इन तीनों यूनिट्स में, ठीक है। उसमें श्योर क्वेश्चंस ही हम डिस्कस करते हैं daily. So people and environment unit में एक तो करंट अफेयर्स आते हैं एंड जो लेटेस्ट, यस, ये जितने भी सिलेबस में आपको एग्रीमेंट्स नज़र आएंगे ना, पेरिस एग्रीमेंट हो गया और भी बहुत सारे एग्रीमेंट्स होते हैं, उनको पढ़ लीजिएगा कि इसका मेजर रोल क्या होता है। एंड लेटेस्ट जैसे आज के समय पे जो पॉल्यूशन चल रहा है सबसे ज़्यादा, सपोज दिल्ली में कोई एयर पॉल्यूशन है, ठीक है, सो वहाँ पे बताना है कि उस एयर पॉल्यूशन की वजह से लोगों को क्या बीमारी हो रही है एंड वो किस केमिकल की वजह से बीमारी हो रही है, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। आपको चिंता नहीं करनी है, आप हमें बस अच्छे से फॉलो कीजिए। हमारी Paper 1 की क्लासेस होती हैं स्टूडेंट सुबह सात बजे यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री एंड रात को नौ बजे यूट्यूब पर ये भी बिल्कुल फ्री। तो इन क्लासेस को आप लोग ज़रूर अटेंड कीजिए। इसमें हम लोग यही सब चीज़ें बताते हैं शॉर्ट ट्रिक्स के साथ। higher education में जो भी हमारा मतलब करंट अफेयर्स आते हैं या फिर जो पोर्टल्स हैं जो कि डिजिटल इनिशिएटिव सरकार ने लिए हैं जिससे कि हम अपनी higher education को और अच्छे से कर सकते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं थ्री टू फोर, कई बार फाइव क्वेश्चंस भी आते हैं। तो आपने ये नहीं सोचना है कि इस बार टू आए थे तो हर बार ही टू क्वेश्चंस आएंगे। मैंने बताया आपको कि एनटीए पैटर्न में हमेशा बदलाव करते रहते हैं, ठीक है। सो इस स्लाइड में भी आप देख सकते हो, ये है बीस नवंबर 2021 की। इसमें देख सकते हो किस यूनिट से कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे एंड उनका डिफिकल्टी लेवल क्या था। सो इस अकॉर्डिंग अगर आप लोग स्मार्ट स्ट्रेटेजी लेते हो तो आप डेफिनेटली दस दिन में एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो। साथ ही ugc net paper 1 का क्रैश कोर्स भी स्टूडेंट्स हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें यहाँ पे देख सकते हो ये सब चीज़ें हम आपको देते हैं। अगर आप लोग सिर्फ ये वन थाउजेंड क्वेश्चंस को भी, जैसे कि आपने अभी तक अगर कुछ नहीं पढ़ा है, सो सिर्फ अगर ये वन थाउजेंड क्वेश्चंस को भी आप लोग अच्छे से एक से दो बार पढ़ते हो तो भी आप इस एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हो। Paper 1 की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। सो इसका कंटेंट आपको इंग्लिश एंड हिंदी जिस भी लैंग्वेज में आपको चाहिए उसमें मिल सकता है। सो, अगर आप लोग तीस जून से पहले ये सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको मिलेगा thirty percent off. And generally हमारे Paper 1 के क्रैश कोर्स की फ़ी जो है वो है थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़, लेकिन जैसे मैंने बताया आपको मिलेगा थर्टी परसेंट ऑफ तीस जून तक। तो लिमिटेड कोर्स की सीट्स बाकी हैं, आप लोग जल्दी से इसको ज्वाइन कर लीजिए। सो आई होप आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही है। So thank you so much and I wish you all the very best.